1, 2, 3, come on! Welcome to Educative! Hello students! Welcome to my YouTube channel जिसका नाम है Educative और आज हम पढ़ने वाले हैं 7th class की science का chapter 5 acids, bases and salts यानि की अम, शारक और लवन बच्चों, इससे पहले हम science के 4 chapter को अपनी वीडियो में cover कर चुके हैं अगर आपने वीडियो नहीं देखी हैं तो उन सभी का link आपको नीचे description box में मिल जाएगा तो वहाँ से आप उसको देख लीजिए पढ़ लीजिए ताकि आपको ये chapter और अच्छे समझ में आ पाए तो चलिए बिना किसी देरी के chapter शुरू करते हैं बचों, हम अपने डेली लाइफ में बहुत से पदार्थों को यूज करते हैं जैसे कि लेमन, नीम्बू, इमली, सॉल्ट यानि कि नमक, शुगर, चीनी और सिर्का तो क्या इन सभी का सुआद एक जैसा होता है तो यहाँ पे नीचे आपको एक टेबल दी हुई है, 5.1 इनका जो टेस्ट होता है, उनको आप याद करने के कोशिश कीजिए कि इन सब का टेस्ट कैसा होता है और आपने इन में से किसी पदार्थ को अगर अब तक चक्कर नहीं देखा है, उसका सुआद नहीं पता है तो अब उसको चकहे और पता लगाए कि उसका सुआद कैसा होता है और जो भी रिजल्ट आया उसको टेबल 5.1 में फिल कीजिए लेकिन यहां पे आपके लिए एक चिताव नहीं भी दी हुई है कि आपको क्या ध्यान रखना है जब तक आपको कुछ टेस्ट करने के लिए ना का जाए तो यह देखे यह है टेबल 5.1 इसमें दियो वें कुछ पदार्थों के नाम, सबस्टेंस के नाम और यहां पे जो कॉलम है उसमें दिया हुआ है टेस्ट जैसा भी उसका टेस्ट है उसके अकोर्डिंग आपको यहां पे लिखना है जैसे कि lemon juice है तो lemon juice का टेस्ट कैसा होता है sour यानि कि खटा होता है तो इसी तरह से आपको इस टेबल को फिल करना है कि किस किस सबस्टेंस का टेस्ट कैसा होता है find that some of these substances tastes sour, some tastes bitter, some tastes sweet and some tastes salty तो आप यह पाएंगे इनको टेस्ट करने के बाद कि कुछ पदार्थों का तो स्वाद कैसा है खटा है कुछ का स्वाद कड़वा है, कुछ का स्वाद मीठा है और कुछ का नमकीन है अब यहां है हमारा topic next जो कि है accident basis यानि अमल और शारक curd, lemon juice, orange juice and vinegar taste sour जो दही होता है, lemon juice यानि कि निम्बू का रस, orange juice यानि कि संत्रे का रस और vinegar यानि कि सिर्का, इन सबी का टेस्ट होता है खटा यानि कि यह इनका स्वाद कैसा होता है, खटा होता है इस substances taste sourd because they contain acid और इनका स्वाद खटा क्यों होता है, क्योंकि इन में acid होता है उसी की कारण इनका स्वाद होता है, खटा The chemical nature of such substances is acidic और जो इन अदार्थों की रसाइनिक प्रकरती होती है, वो होती है acidic यानि कि अमली है The word acid comes from the Latin word acer which means sour और जो यह word है, शब्द है acid, यह कहां से आया है? यह Latin भाशा का एक शब्द है acer वहां से हमने इसको लिया है, जिसका meaning होता है sour, यानि कि खटा The acid in these substances are natural acids और जो अमल इन प्रकरतों में होते हैं, यह प्रकरतिक अमल होते हैं यानि कि natural acids होते हैं What about baking soda? जो हम घर में baking soda इस्तिमाल करते हैं, उसके बारे में आप क्या सोचते हैं? Does it also taste sour? क्या इसका टेस्ट भी खटा होता है? If not, और यदि नहीं What is its taste? तो इसका टेस्ट कैसा होता है? Since it does not taste sour, it means that it has not acid in it तो क्योंकि इसका टेस्ट खटा नहीं होता इसका मतलब है कि इसके अंदर acid नहीं होता है It is bitter in taste यह स्वाद में कैसा होता है? कड़वा होता है If you rub its solution between fingers It feels sopy और अगर आप इसके solution को इसके willion को अपने हाथों के उंगलों के बीच में रगड़ेंगी तो आपको कुछ साबुन जैसा मैसुस होगा जैसा आप साबुन के जाग बनाते हैं इसे तरह से आपको sopy feel होगा Substances like this which are bitter in taste and feel sopy on touching are known as bases तो इस तरह के पदार्थ जो की स्वाद में कड़वे होते हैं और जिनको आप feel करते हैं तो वो sopy feel होते हैं साबुन जैसे feel होते हैं वो सभी क्या कहलाते हैं? Bases यानि कि shark कहलाते हैं The nature of substances substances is said to be basic और इन पदार्थों के प्रकरती कैसी होती है? Basic होती है शारिय होती है If we cannot taste every substance How do we find its nature? लेकिन यहां कुछ substances को कुछ पदार्थों को तो हमने taste करके देख लिया कि उनका स्वाद कैसा है लेकिन अगर हम सभी पदार्थों को taste करके नहीं दे सकते तो फिर हम इनके प्रकरती कैसे समझ पाएंगे कि कैसे इनके प्रकरती है? इनका नेचर कैसा है? कैसे find out कर पाएंगे? Special type of substances are used to test whether a substance is acidic or basic तो कुछ एक special type के पदार्थ होते हैं इन सभी substance को test करने के लिए कि कौन सा पदार्थ acidic है यानि कि अमली है और कौन सा basic है इन पदार्थ हो कहा जाता है indicators यानि कि सूचक इन को acidic मिले हुए या basic मिले हुए solution के अंदर मिलाए जाता है तो ये अपना color change कर लेते है turmeric litmus china rose ये सब क्या है ये सब ही क्या है हमारे indicators और some of naturally occurring indicators जो है प्राकर्थिक रूप से मिलते हैं ये सारे के सारे प्राकर्थिक सूचक है अब यहाँ देखे बचों यहाँ पर हमें एक table दी हुई है और उपर लिखा वर do you know कि आप जानते हैं कि कौन सा acid किस पदार्थ में पाय जाता है तो हम देख लेते हैं कौन कौन से acid किस किसमें पाय जाते हैं सबसे पहले दिया हुआ है acetic acid acetic acid किसमें पाय जाता है vinegar में यानि कि circa में उसके बाद है formic acid जो कि पाय जाता है ant sting यानि कि जो cheaty होती है उसका जो dunk होता है उसके अंदर पाय जाता है citric acid जी हाँ citric acid जो कि पाय जाता है खटे फलों में जैसे कि orange, lemon इस तरह के फल में पाय जाता है उसके बाद है lactic acid ये पाय जाता है curd में यानि कि दही में oxalic acid ये पाय जाता है spinach यानि कि पालक में ascorbic acid ये पाय जाता है खटे फलों में जैसे कि आमला और citrus fruits यानि कि खटे फलों में अब है tartric acid ये पाय जाता है tamarind, grapes unripe mangoes यानि कि emly, अंगूर कच्चे आम में इन सभी में ये पाय जाते हैं और ये जितने भी हमें उपर acid दिखाए गए हैं ये हमें प्रकर्टि में मिलते हैं यानि कि प्रकर्टिक रूप में मिलते हैं अब नीचे देखिए यहां कुछ basis के नाम दिये हुए हैं ये देख लेते हैं calcium hydroxide ये पाय जाता है lime water में यानि कि चोने के पाने में उसके बाद है ammonium hydroxide ये मिलता है हमें window clearan में जो खिटकी साफ करने वाला जो cleaner होता है उसमें sodium hydroxide या potassium hydroxide ये मिलता है soap में फिर है magnesium hydroxide जो कि मिलता है milk of magnesium में ये थे कुछ acid और base जो कि हमें पता लगा कि कौन-कौन से पदार्थों में मिलते हैं अब यहां देखिए ये आ गया है आपका फिर से friend जो कि कौन है बूजो अब ये कुछ question लेके आया है can I taste all substances to find their taste तो ये कह रहा है कि क्या हम सभी पदार्थों के taste को जानने के लिए उन सभी को taste कर सकते है उन सभी को चख सकते है अब पहले देखिए कितनी समझदार है ये क्या कह रही है No Have you not read the question क्या आपने ओपर जो चेतावनी दी थी वो नहीं पड़ी We should not taste unknown substances हमें unknown substances को जिनके बारे में जैनकारी नहीं है उन पदार्थों को चखना नहीं चाहिए They could harm us वो हमें हार नहीं पहुचा सकते है बिल्कुर सही कह रही है पहली तो हमें कोई भी ऐसा पदार्थ नहीं चखना चाहिए जिसके बारे में हमें ना कहा जाए जिसके बारे में हमें पता ना हो तो बच्चों अब हमें पढ़ना है अपना next topic जो की है natural indicator around us हमारे चारों और पाई जानने वाले जो प्राकरतिक सूचक हैं उनके बारे में हमें पढ़ना है लेकिन इनके बारे में पढ़ेंगे हम अपनी next वीडियो में तो आज की वीडियो में बस इतना ही अगर आपको वीडियो समझ आई हो वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो को like जरूर कीजिए और अपने जैसे सभी friends के साथ इसको share भी जरूर कीजिए और अगर आप channel पर नई है तो channel को subscribe कर दीजिए और जो bell icon आता है उसको press जरूर कर दीजे क्योंकि उसी के कारण ही आप हमारी सभी वीडियोस को देख पाएंगे और आपका कोई भी chapter मिस नहीं होगा तो जल्दी से subscribe कर लीजे और bell icon को press कर लीजे और लाशनर बस यही कहूंगी घर पे रहिए मगर पढ़ते जरूर रहिए थैंक्यू फॉर वाचिंग मैं वीडियो